Welcome to Dhvani's Kitchen. आज हम oats की breakfast recipe बनाएंगे। ये हेल्दी होने के साथ साथ टेस्टी भी है और ये बहुत ही कम ingredients में और बहुत ही कम टाइम में बन जाती है। oats में फाइबर और प्रोटीन अच्छे अमाउंट में होता है, तो ये किड्स के लिए तो बहुत ही हेल्दी है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं। यहाँ पे मैंने हाफ कप जितने oats लिए हैं और वन एंड हाफ कप जितना दूध लिया है। मैंने यहाँ पे फुल फैट दूध लिया है। सबसे पहले एक बर्तन में दूध गर्म करने के लिए रखेंगे। दूध गर्म हो जाए बाद में हम उसमें oats डाल देंगे। अभी मैंने गैस की फ्लेम हाई रखी है। एक उबाल आ जाए बाद में हम गैस की फ्लेम लो करेंगे। अगर आप इसे कंटिन्यूअस मिक्स करते हैं तो गैस की फ्लेम हाई रख सकते हैं, नहीं तो लो फ्लेम पर इसे थोड़े थोड़े टाइम पे चलाते रहे। ये मिक्सचर धीरे धीरे ठीक होता जाएगा। अगर किड्स को दूध पसंद नहीं है तो आप ये बना के इसे खिला सकते हैं। इसमें दूध और oats है तो ये बहुत ही हेल्दी है। हम इसमें ड्राई फ्रूट भी डालेंगे। मैंने बादाम और काजू को चॉप कर लिया है। थोड़ी सी किशमिश, केसर भी हम डाल देंगे। केसर ऑप्शनल है। टू टेबलस्पून शुगर ऐड करेंगे। आप इसमें खड़ी साकर भी यूज़ कर सकते हैं। शुगर मैंने इसमें कम डाली है। थोड़ा सा इलायची पाउडर ऐड करेंगे, ये भी ऑप्शनल है। अब इसे फिर से मिक्स करेंगे। अभी मैंने गैस की फ्लेम थोड़ी सी लो कर ली है क्योंकि ये मिक्सचर अब ठीक हो गया है, तो ये ऑलमोस्ट अब रेडी ही है। आप देख सकते हैं अब ये बन गया है। अब हम इसे सर्विंग बाउल में डाल देंगे। ये oats ठंडे होने के बाद थोड़े से ठीक हो जाएंगे। आप इसे गर्मा-गर्म भी खा सकते हैं या फिर ठंडा करके भी इसे खा सकते हैं। ये बहुत ही अच्छे लगते हैं। आप ये रेसिपी ज़रूर ट्राई करें और आपका अनुभव शेयर करें। आशा करती हूँ कि ये रेसिपी आपको पसंद आई होगी। अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको मेरी हर नई रेसिपी का अपडेट मिलता रहे।